आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सब ही गनित, रसायन, विग्यान, भौतिक विग्यान और जी विग्यान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोड़ो खीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरंट वीडियो सिलीशन पाओ अब ही डाउटनेट करें Hello students, प्रशन है, पंक के समान लंबा वृतिकाग्र पाया जाता है पहला है चावल, दूसरा मका, तीसरा है, गन्नाच होता है, इन में से कोई नहीं तो हमें प्रशन में पूचा है कि पंक के समान वृतिकाग्र किसका पाया जाता है तो हम सबसे पहले बात कर लेते हैं व्रतिकाग्र क्या होता है इसको स्टिगमा बोते हैं व्रतिकाग्र जो है ये होता है स्त्रीकेशर का भाग होता है और ये पुष्प में पाया जाता है पुष्प में इस प्रकार से होता है जैसे ये नीचे अंडाशे होता है मद्दे में व्रतिका होती है इस प्रकार से और उपर पाया जाता है व्रतिकाग्र व्रतिकाग्र जो है ये पराग कणों को ग्रहन करने का काम करता है पराग कणों को ग्रहन करना ये इसका मुख्य काम ह होता है उसे अंकूरित होकर पराग नली बनती है यहां पर तो व्रतिकागर जो है यह पंक के समान किसमे पाया जाता है पंक समान और लंबा व्रतिकागर तो पहला हमें विकल्व दिया गया है चावल तो सबसे पहले चावन्द के बारे में देख लेते हैं, चावन्द, चावन्द को टीटी का में स्टीवम बोलते हैं, वेग्यानिक बासा में, और चावन्द में जो वरती कागर होता है, वो पंक के समान होता है, पंक समान होता है, और लंबा होता है, इस प्रकार से इसकी जना पाई जाती है, चावल में व्रति काग्र और स्टिग्मा की, दूसरा हमें दिया गया है मक्का के लिए, तो मक्का के लिए किस प्रकार से होता है, मक्का, जी आमेज बोलते हैं इसको, और मक्का में जो व्रति काग्र होता है, वो तंतू नूमा होता है, तंतू नूमा, इ से ये मक्का है और मक्का का ये व्रतिका है और ये व्रतिकाग्र है उपर तो ये तंतु नुमा ही होता है इसका व्रतिका और व्रतिकाग्र तीसरा दिया गया है गन्ना तो गन्ना जो है तीसरा गन्ना शुगर केन तो गन्ना में व्रतिकाग्र जो है वो तंतु की होता है तंत इन में से कोई नहीं तो इस प्रकार से हमें पूछा गया था पंक के समान लंबा व्रतिकागर तो चावल जो है इसमें व्रतिकागर पंक समान होता है इसलिए यह सही है दूसरा है मक्का इसमें तंतु की होता है इसलिए गलत है गन्ना में भी तंतु के इसलिए यह भी गलत है आशी डाउनोट करें डाउटने डाप या वच्चाप करें अपने सारे डाउट्स 84444 पर